Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to Ready for Study. आज हम Class6 के लिए हिंदी विषय की worksheet लेकर आए हैं। ये आपकी हिंदी worksheet 31 है और इसकी डेट है 2 नवंबर 2021। ठीक है बच्चे, तो यहाँ पर आपका जो पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी worksheet में वो है अक्षरों का महत्व। इसी पाठ के ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो अपलोड ऑलरेडी किया हुआ है, वो इस पाठ का आगे का भाग है। ठीक है, तो हमने पढ़ा था कि ये जो पाठ है अक्षरों का महत्व एक मराठी कवि ने लिखा है, मराठी लेखक ने लिखा है। लेखक का नाम है गुणाकर मूले। ठीक है, और उन्होंने बहुत सारे हिंदी में कविताएं लिखी हैं, गद्यांश लिखे हैं, कहानियां लिखी हैं, इंग्लिश में 200 से करीब ज़्यादा आर्टिकल्स लिखे हैं। ठीक है, हमने सब कुछ पढ़ा था लास्ट वीडियो में। अब हम आज आगे पढ़ते हैं। पुराने ज़माने के लोग सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि आदमी ने स्वयं की है। अब तो हम यह भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में किस समय पर हुई थी। मतलब आज हम इतना ज़्यादा जान गए हैं कि अब हमें पता है हमने कौन से अक्षर की खोज कब की थी। हमारी यह धरती लगभग 5 अरब साल पुरानी है। 2-3 अरब साल तक इस धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल तक केवल जानवरों और वनस्पतियों का ही इस धरती पर राज्य रहा। मतलब अब अगर आप ये सोचो कि स्टार्टिंग से ही मनुष्य धरती पर रहा तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। इंसान तो बहुत बाद में आए हैं। इंसानों से पहले तो जीव जंतु थे और जीव जंतु से भी पहले पौधे थे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि साइंटिस्ट जो है वो ऐसा कहते हैं कि समुद्र में जो जी पौधे होते हैं ना, सबसे पहले वो पौधे आए थे। फिर धीरे धीरे वो पौधे जो हैं उनका विकास हुआ और वही धीरे धीरे जीवों में बदल गए। ठीक है, आदमी ने इस धरती पर कोई 5 लाख साल पहले जन्म लिया है। धीरे धीरे उसका विकास हुआ। कोई 10,000 साल पहले आदमी ने गांव को बसाना शुरू किया था। कब? 10,000 साल पहले। ठीक है, और तभी खेती करना शुरू किया था। वह खेती करने लगा, वह पत्थरों के औजारों का इस्तेमाल करता था। फिर उसने तांबे और कांसे के भी औजार बनाए। ठीक है, मतलब धीरे धीरे करके विकास होता है। आपने अपने सामाजिक विज्ञान की जो किताब है इतिहास की, उसमें आप पढ़ रहे हो ना हड़प्पा सभ्यता के बारे में, जिसमें मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, लोथल, कालीबंगा, इन सब के बारे में तुम पढ़ रहे होगे। तो वो देखो उसमें तुमने सीखा होगा कि वो लोग औजार बनाते थे, बर्तन बनाते थे। सबसे पहले उन्होंने शहरों में बसना शुरू किया था। भारत में पहला शहरीकरण था वो, है ना। तो ये एक तरीके से आप उस इसको वहाँ से जो है इंटर रिलेट कर सकते हो, जोड़ के देख सकते हो वहाँ से। ठीक है, अब हम करते हैं आपके प्रश्न उत्तर। तो धरती लगभग कितने साल पुरानी है हमारी धरती? यहाँ पे बताया ना कि धरती 5 अरब साल पुरानी है। ठीक है, तो 5 अरब साल ऑप्शन नंबर खा पे टिक कर दोगे। आदमी ने गांव को कब बसाना शुरू किया? 10,000 साल पहले, 5,000 साल पहले, 10 लाख साल पहले या 10 करोड़ साल पहले? तो मैंने अभी आपको बताया ना कि पहले आदमी ने कोई 10,000 साल पहले आदमी ने गांव को बसाना सीखा। ठीक है, तो 10,000 साल पहले ऑप्शन नंबर कहाँ पे टिक कर देंगे। ठीक है, फिर अगला है कि आदि मानव किस चीज़ों से बने औजारों का इस्तेमाल करते थे? पत्थरों के, तांबे के, कांसे के, तो उपयुक्त सभी। देखो, वो इस्तेमाल आदि मानव जो थे वो इन सभी चीज़ों के मतलब सभी प्रकार के औजारों का इस्तेमाल करते थे, लेकिन सबसे पहले उन्होंने पत्थरों के औजार बनाना सीखा, ठीक है। लेकिन उन्होंने ये नहीं बोला कि किस चीज़ का सबसे पहले उन्होंने औजार बनाना सीखा, उन्होंने पूछा कि वो कौन-कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल करके औजार बनाते थे, तो इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल करके औजार बनाते थे, इसलिए उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर घा पे टिक करना है आपको, ठीक है। गद्यांश के अनुसार अक्षरों की खोज किसने की है? तो मनुष्य ने की है। पहले हमने वीडियो पढ़ी थी तो हमने देखा था कि अक्षरों की खोज जो है वो किसने की है? अक्षरों की खोज ईश्वर ने की है, ऐसा लोगों को लगता था। लेकिन अब लगता है कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने नहीं की बल्कि मनुष्य ने की। और अब तो हमें ये भी पता है कि मनुष्य ने ईश्वर अक्षरों की खोज कौन से देश में किस समय पर की थी, ठीक है। करोड़ों साल तक इस धरती पर किस राज्य, किसका राज्य रहा? केवल वनस्पति का, केवल जानवरों का, जंतुओं का या वनस्पति का, या फिर आदमियों का? तो अभी हमने यहाँ पर पढ़ा ना कि वनस्पति का ही यहाँ पर राज्य रहा। किसका? केवल जानवरों और वनस्पति का ही धरती पर राज्य रहा शुरुआत में। तो जानवरों और धरती का कोई है? हाँ, जंतुओं और वनस्पति। तो ऑप्शन नंबर घा पे आपको टिक कर देना है, ठीक है। ओके, इसको पहले थोड़ा सा रेज कर देते हैं वरना आप कंफ्यूजन रहेंगे। ओह शिट, हाँ ठीक है, ऑप्शन नंबर घा पे आपको टिक करना है, ठीक है स्टूडेंट। अगला प्रश्न है, आदमी ने इस धरती पर जन्म कब लिया? तो बताइए कब लिया? यहाँ पे हमने पढ़ा ना अभी कि धरती, आदमी ने इस धरती पर कोई पाँच लाख साल पहले जन्म लिया था, ठीक है। तो पाँच लाख वाला ऑप्शन का है? दस हजार साल, नो, पाँच लाख करोड़ साल नहीं, पाँच हजार साल पहले नहीं, पाँच लाख साल पहले। ऑप्शन नंबर घा पे आपको टिक कर देना है, ठीक है। तो बस, अरे हाँ, अभी आपकी गतिविधि भी तो है, आपको एक्टिविटी मिली है कि विलोम शब्द करने हैं, तो मैंने लिख दिया है। पुरानी का नहीं होता है, पुरानी गाड़ी नई गाड़ी, धरती का आकाश, विकास का हरास। देखो विकास का मतलब होता है वृद्धि करना और नई नई चीज़ें करना, और हरास का मतलब होता है जो जो चीज़ें हो रही हैं उनको पीछे छोड़ देना, मतलब और पीछे आना। हरास का मतलब होता है कमी होना, ठीक है। धीरे धीरे जल्दी, गांव का शहर, ठीक है। तो बस ये आपकी worksheet इतनी थी। अगर ये Video अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ और क्लास ग्रुप में शेयर कीजिए, ठीक है। Video को लाइक कीजिए, और अगर आपको कुछ Video में कमी लगती है, कोई सजेशन देना चाहते हो तो आप दे सकते हो, ठीक है। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना प्लीज़, ठीक है। We need your support right now. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट Video में नेक्स्ट worksheet के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye. और आज धनतेरस है तो उसके लिए हैप्पी धनतेरस बच्चे।